आज के इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के ऊपर बात करने वाले हैं और कैसे वो डिज़ाइन करते हैं वो भी मैं आपको करके बताने वाला हूँ। आज हम बात करेंगे कि टाइटल कैसे डिज़ाइन करते हैं। टाइटल किसी भी चीज़ का हो सकता है, आपके मूवी पोस्टर का हो सकता है, सॉन्ग पोस्टर का हो सकता है या फिर सोशल मीडिया कैंपेन का हो सकता है। हमारे फील्ड में सबसे ज़्यादा जो यूज़ होता है वो है सोशल मीडिया कैंपेन। और Tittle design करने के पीछे भी एक लॉजिक होता है और किस तरीके से ये चीज़ें काम करती है वो मैं आज आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। गाइज इस वीडियो के एक एक टिप्स और एक एक मिनट बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है और बहुत ही मज़ा आएगा आपको जब सारी चीज़ें आपके सामने डिकोड होगी। तो सबसे पहले चलते हैं Photoshop में और वहाँ पे मैं आपको फर्स्ट स्टेप बताता हूँ कैसे कैसे चीज़ें होती है। तो गाइज मैं यहाँ पे ये Photoshop में आ चुका हूँ और सबसे पहले हम यहाँ पे एक नाम लिखते हैं। ये कुछ भी हो सकता है, मतलब मैं सिंपली लिख रहा हूँ आजकल माहौल के हिसाब से पेंडेमिक लिख रहा हूँ, ठीक है। और इसको जस्ट हम यहाँ पे लिख रहे हैं, ठीक। तो गाइस सबसे पहले मैं आपको समझाता हूँ टाइटल, और ये मैं आपको बहुत ही कॉमन लैंग्वेज में समझाऊंगा और कॉमन एग्जांपल देके समझाऊंगा। जितने भी चीज़ आपने पढ़ी है, जितने भी टेक्निकल टर्म्स होते हैं, वो सब कुछ को आप भूल जाओ, उसको आप एक साइड पर रख दो। जो मैं समझाता हूँ उससे आपको शायद जल्दी समझ में आएगी, ठीक है। तो गाइस जैसे हम हैं और आप हैं, तो अगर हमें कहीं नॉर्मल जगह पे जाना होता है तो हम ऐसी जैसे हम डेली रूटीन में होते हैं वही कपड़े पहन के चले जाते हैं। लेकिन जब हमें किसी स्पेशल जगह पर जाना होता है और हमें वहाँ पर स्पेशल अटेंशन चाहिए होता है तो हम ड्रेस, हेयर स्टाइल, बहुत सारी चीज़ें हम बहुत ही सेलेक्टिव तरीके से लेते हैं, क्योंकि हमें वहाँ पे स्पेशल अटेंशन की जरूरत होती है। क्यों? क्योंकि हमें दूसरों से अलग दिखना है। हमारा मेन मोटिव क्या होता है कि मैं सबसे अलग लगूं। और गाइस टाइटल के साथ भी यही होता है, टाइटल को भी बाकी सारे लोगों से अलग दिखना होता है, बाकी सारे फॉन्ट से अलग दिखना होता है। चाहे आप वही फॉन्ट क्यों ना यूज़ करो, अगर हम एक फॉन्ट से सब कुछ लिख रहे हैं तब भी हमें टाइटल को अलग दिखाना है, अलग तरीके से उसको अटेंशन चाहिए, अलग तरीके का उसका ट्रीटमेंट चाहिए उस टाइटल को, जबकि फॉन्ट सेम है। तो वो कैसे करेंगे वो मैं अभी आपको दिखाने वाला हूँ। सबसे कॉमन जो तरीका होता है जो कि सारे लोग यूज़ करते हैं वो ये होता है कि या तो आप लेटर के बीच में गैप बढ़ा दो या लेटर के बीच में गैप कम कर दो। मैं यहाँ पे अभी अभी हमने यहाँ पे लिखा है पेंडेमिक, ठीक है, और इसी का मैं कॉपी वर्जन यहाँ पे लिख रहा हूँ पेंडेमिक, ठीक है, जस्ट आपको समझाने के लिए। और इसके बीच का जो गैप है, टेक्स्ट के बीच का गैप है, वो मैं यहाँ पे कम कर रहा हूँ, ठीक है। अब बताओ इस फॉन्ट में और इस फॉन्ट में टाइटल जैसा कौन लग रहा है? जस्ट आप सोच के देखो, इसमें और इसमें टाइटल जैसा कौन लग रहा है? ऑफ कोर्स ये लग रहा होगा। इसमें हमें स्पेशल अटेंशन मिल रहा है कि हाँ ये जस्ट पेंडेमिक लिखा हुआ है, लेकिन इसमें क्या है कि इसमें एक हमें स्पेशल लोगो वाला फील आ रहा है कि लग रहा है कि नहीं यहाँ पे कुछ है, इसमें कुछ स्पेशल है। तो क्या ये फर्स्ट तरीका होता है कि आप लेटर के बीच का गैप कम कर दो तो भी ये हमें स्पेशल दिखता है। सेकंड तरीका क्या होता है कि लेटर के बीच का गैप को आप इंक्रीज कर दो, बढ़ा दो, तो भी ये हमें अलग दिखेगा, ठीक है। इसका मतलब हम ये कर रहे हैं कि फॉन्ट तो हम वही यूज़ कर रहे हैं, लेकिन हम उसको एक स्पेशल ट्रीटमेंट दे रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये चीज़ें स्पेशल है, ये हमें उसको वैसे नहीं दिखानी कि जैसे ये दिख रही है, हमें इसको स्पेशल दिखाना है। और ये सिर्फ मैं आपको ऐसे नहीं बता रहा हूँ, जब आप बहुत सारे पोस्टर पे बहुत सारी चीज़ों आप रिसर्च करते हो तो आपको समझ आता है। सबसे पहले मैं आपको कुछ एग्जाम्पल दिखाता हूँ जिससे आपको इसके बारे में थोड़ी सी नॉलेज मिलेगी, हाँ जो मैं बोल रहा हूँ वो सही है या क्या है, आपको अपने आप समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो हम सीधा गूगल पे चलते हैं और मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ मूवी पोस्टर 2020, ठीक है। यहाँ बहुत सारे पोस्टर आ गए हैं, बहुत सारे लोग क्या क्या फॉन्ट यूज़ हुआ है सबको मालूम है। तो सबसे पहले यहाँ पे मूवीज़ पोस्टर देखते हैं, द इन्फॉर्मर, ठीक है। अब इसको मैं नॉर्मल कर लेता हूँ। अब यहाँ पे जो लिखा हुआ है द इन्फॉर्मर, ठीक है, उसका टेक्स्ट का आप गैपिंग देखो, कुछ ना कुछ स्पेशल ट्रीटमेंट यहाँ पे मिल रहा होगा। देखो जस्ट आपको देखोगे तो आपको खुद ही समझ आएगा। इस फॉन्ट में और इस फॉन्ट में देख रहे हो, यहाँ पे द और इन्फॉर्मर के बीच, द के बीच में बिल्कुल भी गैप कम कर दिया गया है, क्यों? क्योंकि हम उसको स्पेशल ट्रीटमेंट दे रहे हैं। आ, मैं यहाँ पे यहाँ पे क्लिक किया अंडर वाटर पे, तो यहाँ पे देख रहे हो इस टेक्स्ट के बीच में गैप बढ़ाया गया है। जैसे फॉर एग्जाम्पल लेटेस्ट मूवी, ये अभी जोकर है, आप यहाँ पे जोकर का देख सकते हो, इसके बीच में गैप कम किया गया है। क्यों? क्योंकि इसको स्पेशल दिखाना है। जस्ट आप इमेजिन करो कि जो जोकर का फॉन्ट है उसका आपको फॉन्ट मिल गया और आपने जोकर लिखा, तो क्या ये इतना पास पास आएगा? नहीं आएगा, क्योंकि उसको कम किया गया है कि इसको एक स्पेशल ट्रीटमेंट आपको मिले, उस कैप्शन को स्पेशल ट्रीटमेंट मिले। तो सबसे कॉमन ऑप्शन मैंने बताया कि या तो आप टेक्स्ट को श्रिंक कर दो या टेक्स्ट को बढ़ा दो। तो यहाँ पे हम और भी ओके, तो हम यहाँ पे और भी एग्जाम्पल देखते हैं। जस्ट मैंने यहाँ पे मूवी पोस्टर को हटाया और 2020 मैंने हटा दिया, तो जस्ट यहाँ पे आ रहा है एक फिल्म आ रही है आफ्टर, यहाँ पे देख रहे हो, ठीक है। आप यहाँ पे ये देख सकते हो, आप यहाँ पे ये भी देख सकते हो, ये इस फिल्म के नाम में भी थोड़ा सा टेक्स्ट गैप है। जस्ट आप बहुत सारी चीज़ों को जब आप देखो, यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी गैप है। तो ये सबसे कॉमन तरीका होता है, जब आप टेक्स्ट लिखते हो तो उसको जब आप स्पेशल अटेंशन या स्पेशल ट्रीटमेंट देना है तो आपको ये फर्स्ट ऑप्शन है कि आप उसको इस तरीके से कर दो। सेकंड ऑप्शन क्या है? सेकंड ऑप्शन क्या है कि आप इस टाइप की चीज़ों को आप कुछ भी देखो, मैंने क्या बोला कि आपको स्पेशल अटेंशन देना है, तो स्पेशल अटेंशन देने के लिए आप कुछ भी कर सकते हो, जो आपको सही लगे वो यहाँ पे आप कर सकते हो। फॉर एग्जांपल मान लो कि मैं यहाँ पे एन है, है ना, और, और ये लॉजिक के साथ होना चाहिए, ये नहीं कि आपका मूवी में कहीं ना कहीं इसका कनेक्शन होना चाहिए। जब आप कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें करते हो, जैसे मान लो ये एन है और एन को मैंने यहाँ पे उल्टा कर दिया, ठीक है, तब भी ये लोगों का ध्यान अट्रैक्ट करेगा। अगर ये टाइटल के हिसाब से सेट होता है तो तब भी ये लोगों का ध्यान अट्रैक्ट कर रहा है और ये कुछ स्पेशल लग रहा है। तो इस टाइप से चीज़ें, ये फर्स्ट ऑप्शन था कि आप टेक्स्ट के साथ कैसे खेल सकते हो। आप हज़ारों एग्जाम्पल यहाँ पे देख सकते हो, हज़ारों, कि ये चीज़ें टेक्स्ट के साथ कैसे खेला गया। और टेक्स्ट में जस्ट सिंपल सा इफेक्ट डालने से भी, ठीक है, जैसे यहाँ पे, यहाँ पे देखो आई के साथ में ये यहाँ पे इफेक्ट डाला गया है, तो भी ये देखने में अच्छा लग रहा है। यहाँ पे आई ओ, ओ को एक प्लेनेट वाला फील दिया गया है, है ना, तो ये भी देखने में भी काफ़ी कूल लग रहा है। अब चलते हैं उसके आगे कि और क्या-क्या हम टेक्स्ट के साथ कर सकते हैं। देखो गाइस, टेक्स्ट के साथ आप बहुत कुछ कर सकते हो, बहुत ही कुछ कर सकते हो। जब आपको टाइटल लिखना हो तो आप छोटी-छोटी चीज़ें लेके भी ना आप बहुत बढ़िया सा चीज़ बना सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे इसके बैक जाते हैं और फर्स्ट वाले ऑप्शन पे आते हैं। अब क्या होता है कि जो आप डिज़ाइन करते हो वो सिर्फ आप ही को पता होता है कि आपने कौन सा एलिमेंट यूज़ करे और किस टाइप से ये डिज़ाइन हुआ। तो गाइस, Tittle design करने में जो आप एलिमेंट यूज़ करते हो बहुत ही कम चांस होते हैं कि लोग उसका कॉपी कर लें। हाँ, फॉन्ट कॉपी कर सकते हो आप, लेकिन same to same style copy नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि आपको पता ही नहीं होता कि यहाँ पे कौन से एलिमेंट यूज़ हुए हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे गूगल पे जा रहा हूँ और मैं यहाँ पे सिंपली लिख रहा हूँ, यहाँ पे लिख रहा हूँ वॉल टेक्सचर, ठीक है। अब यहाँ पे वॉल के बहुत सारे देख रहे हैं यहाँ पे आप टेक्सचर आ गए हैं। तो सिंपली मैं यहाँ पे इस टाइप से कोई, तो गाइस हमने यहाँ पे ये वाला वॉल का टेक्सचर हम यहाँ पे जस्ट कॉपी कर रहे हैं, ठीक है। हमने यहाँ पे इसको कॉपी किया और यहाँ पे ले गए और यहाँ पे इसको ऊपर पेस्ट कर दिया, ठीक। और इसको जस्ट हमने सिंपली राइट क्लिक करके क्रिएट क्लिपिंग मास्क कर दिया, तो ये इसके अंदर चला गया, टेक्स्ट के अंदर चला गया, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये टोटली डिफरेंट ही हो गया, इसका जो फील है वो टोटली डिफरेंट हो गया। अब जब इस टाइप की चीज़ें देखोगे तो सामने वाले को पता नहीं होगा कि हमने यहाँ पे कौन सा चीज़ यहाँ पे डाला है। तो आप ट्राई करके कॉपी करना चाहोगे लेकिन कॉपी हो नहीं पाता। और इसके थ्रू आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने टेक्स्ट का कलर मैंने कर दिया रेड, ठीक है। और इसके ऊपर से मैंने यहाँ पे इसी सेम टेक्सचर को मैंने यहाँ पे इसका लेयर मोड जस्ट मैंने चेंज कर दिया, ठीक है। ये देखो ये अलग टाइप का एक फील आ गया, आप देख सकते हो यहाँ पे एक अलग टाइप का यहाँ पे फील आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे एक और चीज़ यहाँ पे लिख दूँ, यहाँ पे लिख दिया मैंने दी, और इसको मैंने लिखा नॉर्मल, और इसको हमने यहाँ पे कॉपी किया और हमने इसको सिंपली यहाँ पे ऐड कर दिया। और आप इसको वाइट भी कर सकते हो अगर आप चाहो तो, ठीक। तो हमने एक वॉल के टेक्सचर से भी यहाँ पे डिज़ाइन बना दिया। देखो आप इस जब Tittle design करते हो ना तो आपका सबसे पहले आपको मीनिंग पता करने की हाँ इसका क्या मीनिंग हो सकता है, इसमें किस टाइप की चीज़ें जा सकती है। अभी क्या है, ये जो वर्ड है पेंडेमिक, वो थोड़ा सा टेंशन क्रिएट करने वाला है, इसलिए हम इस टाइप की चीज़ें यहाँ पे ले रहे हैं। और जस्ट मैं आपको दिखा रहा हूँ किस किस चीज़ों से आप क्या क्या कर सकते हो, ठीक है। तो जस्ट मैं यहाँ पर सर्च कर रहा हूँ डस्ट, ठीक। और डस्ट मैंने यहाँ पे सर्च किया और ये देखो बहुत सारे डस्ट के टाइप आ गए। तो फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे ये डस्ट लिया, ठीक, यहाँ पे इसको कॉपी किया और हमने यहाँ पे इसको पेस्ट कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पे इस टाइप से हमने पेस्ट किया और इसको यहाँ पे आप देखो ये किस टाइप से यहाँ पे शो हो रहा है। अब क्या होगा कि जब आप इस टाइप का Tittle Design करोगे तो ये लगता इफेक्ट है, लेकिन होता इफेक्ट नहीं है। इसके पीछे बहुत सारी चीज़ें होती है जो सिर्फ आपको पता होगा और दूसरा बंदा इसको पता नहीं कर सकता। तो Tittle Design करने में क्या, Font Selection तो है ही सबसे बड़ी चीज़। उसके बाद आप फॉन्ट के साथ प्ले कैसे करते हो, क्या क्या चीज़ें आप यहाँ पे ऐड करते हो, वो भी सबसे ज़्यादा यहाँ पे रोल प्ले करता है। और ये मैंने आपको सिर्फ दो, दो एग्जाम्पल दिखाए। आप किसी भी मूवी पोस्टर को देख लो, अगर हम यहाँ पे बॉलीवुड मूवी पोस्टर देखते हैं तो भी टाइटल को स्पेशल अटेंशन देने के लिए वही सारी टेक्निक यूज़ होती है जो मैंने अभी आपको बताया। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे एक मूवी देखते हैं, यहाँ है रईस, देख लो यहाँ पे जस्ट यहाँ पे ऊपर नीचे कर दिया गया है, तो भी ये देखने में काफ़ी ठीक लग रहा है। जस्ट मैंने क्या बोला, स्पेशल करने के लिए आप कुछ भी कर सकते हो, आप वर्ड को काट सकते हो, ऊपर नीचे कर सकते हो, छोटा बड़ा कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो। जस्ट वो एक लाइन में और देखने में बढ़िया लगनी चाहिए। यहाँ पे लगान का पोस्टर देख लो, बीच में गैप ज़्यादा ज़्यादा किया गया है। ये फॉन्ट मिलना बहुत ईजी है, लेकिन स्पेशल दिखाने के लिए वही मैंने बताया कि आपको किस तरीके से आपको प्ले करना होगा। ओके, तो यहाँ पे अब हम चेंज करके देखते हैं, बॉलीवुड मूवी पोस्टर 2020 कर रहा हूँ कि लेटेस्ट में क्या चल रहा है। ठीक, अब यहाँ पे देखो ये राधे का फर्स्ट लुक आउट हुआ है। ठीक है, जो मैंने अभी आपको करके दिखाया है, अब आपको समझ आ रहा है कि इसके अंदर क्या-क्या चीज़ें हो सकती है। इस राधे मूवी के पोस्टर में क्या-क्या एलिमेंट यूज़ हो सकते हैं आपको चल रहा पता, और ये कैसे क्रिएट किया गया है। सिंपल है, रेड कलर का फॉन्ट है, उसके ऊपर किसी भी चीज़ का एक टेक्सचर है और उसका ब्लेंडिंग मोड, मोड यहाँ पे चेंज हुआ है, और आप यहाँ बहुत ईजिली तरीके से आप उसको समझ सकते हो। आप इनफैक्ट आप किसी भी पोस्टर को देख के अब आप समझ सकते हो कि इसके अंदर में क्या यूज़ हुआ है। जैसे मैं यहाँ पे क्रिएट, अ, सर्च किया है मेटल टेक्सचर, और यहाँ पे देखो काफ़ी सारे यहाँ पे आपको मेटल वाले टेक्सचर आपको दिख रहे हैं। ठीक है, अभी मैं, अभी इसमें से मैं ये वाला पिक कर रहा हूँ और इसको मैंने यहाँ पे कॉपी किया और जस्ट हम अपने यहाँ पेस्ट करेंगे और इसको क्रिएट क्लिपिंग मास्क, इसको सबसे पहले रोटेट कर देता हूँ, थोड़ा साइज इंक्रीज, और इसको हमने क्रिएट क्लिपिंग मास्क कर दिया इसके अंदर। ठीक है, अभी अगर हमें इसका कलर चेंज करना होगा तो हम सिंपली यहाँ पे कोई सा भी कलर, डार्क लाइट, जो भी आपको सही लगे वो कलर आप यहाँ पे यूज़ कर सकते हो। इसके बाद ही बहुत सारी चीज़ें होती है, आप इसमें ड्रॉप शैडो डाल सकते हो, इनर शैडो डाल सकते हो, और भी चीज़ें यहाँ पे होती है करने के लिए। जैसे हमने यहाँ पे इनर शैडो यहाँ पे ऐड किया तो ये इस टाइप से कुछ बन रहा है, ये देखो ये कुछ, और शैडो को थोड़ा सा डिफरेंट तरीके से हमने यहाँ पे ऐड किया तो भी ये देखने में काफ़ी ठीक लग रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हो। ओके, तो गाइस इससे आपको क्या समझ आ रहा है, जब भी आप Tittle Design करो किसी भी चीज़ का, चाहे मूवी पोस्टर हो या सॉन्ग पोस्टर हो या आप Social Media कैंपेन कर रहे हो या कुछ भी आप कर रहे हो, किसी भी चीज़ का अगर आपको Tittle Design करना है, मेन टेक्स्ट डिज़ाइन करना है, तो आपको उस फॉन्ट से, जो फॉन्ट यहाँ पे यूज़ कर रहे हो उसके रियल रूप से, मतलब जो उसका असली रूप है उससे आपको डिफरेंट क्रिएट करना पड़ेगा, उसको स्पेशल ट्रीटमेंट देना पड़ेगा। उसके लिए सबसे कॉमन मैंने आपको दो इफेक्ट बताया, या तो आप उसके बीच का श्रिंक कर दो या उसके बीच का आप इंक्रीज कर दो, तो भी वो आपको सही लगेगा।
सेकंड ऑप्शन, आप टेक्स्ट के साथ कैसे प्ले कर सकते हो, काट सकते हो, ऊपर नीचे छोटा बड़ा कुछ भी कर सकते हो, टोटली आपके ऊपर है। उसके बाद उसके ऊपर दूसरे टेक्सचर को कैसे ऐड करके फिर ब्लेंडिंग मोड से और फिर आपको ब्लेंडिंग मोड के थ्रू, लेयर मोड के थ्रू और इसको क्लिपिंग मास्क के थ्रू किस तरीके से आप डिज़ाइन कर सकते हो। तो ये टोटली डिपेंड करता है कि आपका कॉन्टेंट क्या है, आपका कॉन्टेंट किस जोनर का है, किस तरीके का है, उसी टाइप से आप फॉन्ट लोगे। और फॉन्ट कैसे लेना है वो आपको सबको पता है, मेरा UnlockTypography कोर्स में मैंने सब कुछ बताया हुआ है। और ये वीडियो भी इनफैक्ट उसी कोर्स का एट्थ वीडियो था, आठवां वीडियो था। उस टाइपोग्राफी कोर्स में सेवन वीडियो आप सबको पता है, लेकिन ये उसका आठवां वीडियो था। तो ये मैंने पहले ही सोचा था कि सेवन वीडियो जो होंगे वो कोर्स में इंक्लूड होंगे जो कि पेड है, और ये एट्थ वीडियो फ्री में रिलीज करूंगा यूट्यूब पर, जिसके लोगों को समझ में आए कि टाइपोग्राफी कोर्स क्यों सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है उनके लिए। फॉन्ट के बारे में जब तक आप नहीं समझोगे तब तक आप कुछ भी नहीं समझोगे। तो ये था Tittle Design के ऊपर। ये मैंने छोटा सा जस्ट आपको एक हिंट दिया है कि आप क्या-क्या चीज़ें कर सकते हो और कुछ सीक्रेट बताए हैं जो कि आप लोग देखते हो तो रोज हो, लेकिन कभी इस पर ध्यान नहीं दिया कि हाँ ऐसा भी कुछ होता होगा। वो मैंने आपके सामने अभी ला के रखा है। अब आप कुछ Tittle Design करो और मुझे Instagram पर टैग करो। तो गाइस अगर आपको मेरे टाइपोग्राफी कोर्स के बारे में नहीं पता तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, आप वहाँ पर जाके देख सकते हो और परचेज भी कर सकते हो। उसका जो प्राइस है सिर्फ थाउजेंड रुपीज़ है। तो आई होप आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा। और ये वीडियो सिंपल नहीं है, इसको अगर आप बार बार देखोगे और इसके ऊपर रिसर्च करोगे तो बहुत कुछ समझ आएगी। ठीक है, तो फिर मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you so much.